नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आज हम पढ़ेंगे नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य। अभी नीति निदेशक सिद्धांत का मतलब क्या? देखिए, जैसे जो नीति के अनुरूप सिद्धांत होता है ना, उसे क्या कहते हैं? नीति निदेशक सिद्धांत कहते हैं। और मौलिक कर्तव्य मतलब क्या? जैसे देखिए, मौलिक अधिकार होते हैं ना, वैसे ही मौलिक कर्तव्य होते हैं। तो इन्हीं के बारे में हम इस पाठ में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, पहला पैराग्राफ। पिछले पाठ में हमने भारतीय संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों का अध्ययन किया। पाठ द्वारा हमें यह बोध हुआ कि भारतीय नागरिकों को कौन-कौन से अधिकार प्राप्त हैं। यही नहीं अपितु हमने यह भी समझा कि इन अधिकारों को न्यायालयीन संरक्षण भी प्राप्त है। मौलिक अधिकारों का हमारे व्यक्तिगत तथा सार्वजनिक जीवन में निहित महत्व भी ध्यान में आया। इस पृष्ठभूमि में हम नीति निदेशक सिद्धांत किसे कहते हैं, इसे समझेंगे। तो सबसे पहले ये थोड़ा परिचय है कि पिछले पार्ट में हमने क्या पढ़ा था, मौलिक अधिकारों के बारे में पढ़ा था, पढ़ा था ना मौलिक अधिकारों के बारे में। तो ये जो मौलिक अधिकार हैं, इसी तरह से मौलिक कर्तव्य होते हैं, नीति निदेशक सिद्धांत होते हैं। तो इस पाठ में हम यही सारी चीज़ें समझने वाले हैं। तो देखिए क्या दिया यहाँ पर, मौलिक अधिकार सरकार के अधिकारों पर बंधन लगाते हैं। निम्न सूची पढ़ो तो ध्यान में आएगा कि सरकार पर कौन से बंधन लगे होते हैं। देखिए जो हमारे मौलिक अधिकार हैं वो क्या करते हैं, सरकार के अधिकारों पर बंधन लगाते हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं और फिर समझते हैं कि कौन से बंधन सरकार के ऊपर लगे हुए हैं। तो देखिए पहला इसमें सरकार नागरिकों में जाति, धर्म, वंश, भाषा तथा लिंग के आधार पर भेदभाव न करे। हमने पढ़ा था ना कि हमारे पास ये मौलिक अधिकार है कि कोई भी सरकार वो हमारे साथ भेदभाव नहीं कर सकती कि हमारी जाति क्या है, धर्म क्या है, वंश क्या है, भाषा क्या है, लिंग क्या है। ठीक है, तो ये क्या है, सरकार पर बंधन लगे हुए हैं। फिर दूसरा है, सभी कानून के समक्ष समान है तथा सभी को कानून का समान संरक्ष समान रूप से संरक्षण प्राप्त है, इससे किसी को भी वंचित न रखें। और क्या है कि कानून के सामने सभी लोग क्या है, समान है, किसी के साथ भी कोई भी अंतर नहीं होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति के प्राण छीन न लें और किसी भी व्यक्ति के प्राण हम नहीं ले सकते। ठीक है, धार्मिक कर लागू न करें, मतलब जो धार्मिक कर होते हैं ना, टैक्स, वो लागू न करें। ये है सरकार के ऊपर बंधन।
सरकार क्या करे, इस विषय में संविधान में कुछ निर्देशों का उल्लेख प्राप्त है। इन निर्देशों का उद्देश्य यह है कि संविधान की उद्देशिका में जो उद्देश्य स्पष्ट किए गए हैं उन्हें प्राप्त करने हेतु मार्गदर्शन मिले। अतः इन निर्देशों को नीति निदेशक सिद्धांत कहते हैं। समझ में आया आपको कि सरकार क्या करे, इस विषय में संविधान में कुछ निर्देशों का उल्लेख प्राप्त है। सरकार क्या करे इसके विषय में ना संविधान में कुछ निर्देशों का उल्लेख मतलब किया गया है। किसमें किया गया है? संविधान में किया गया है। ठीक है, और इन निर्देशों का उद्देश्य यह है कि संविधान की उद्देशिका में जो उद्देश्य स्पष्ट किए गए हैं उन्हें प्राप्त करने हेतु मार्गदर्शन मिले। और ये जो निर्देश है, ठीक है, तो इनका उद्देश्य क्या है कि संविधान की उद्देशिका जिसे प्रियम्बल कहते हैं, ठीक है, जो उद्देश्य स्पष्ट किए गए हैं उन्हें प्राप्त करने के लिए क्या मिले? मार्गदर्शन मिले। अतः इन निर्देशों को नीति निदेशक सिद्धांत कहते हैं। और इन्हीं ये जो निर्देश हैं, ठीक है, इन्हें हम क्या कहते हैं? नीति निदेशक सिद्धांत कहते हैं। नीति निदेशक सिद्धांतों का समावेश क्यों किया गया? तो देखिए क्या होता है, देश स्वतंत्र होता है, फिर उस समय हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती देश में कानून एवं व्यवस्था निर्माण करने और सुचारू रूप से प्रशासन चलाने की थी। दरिद्रता, पिछड़ापन, निरक्षरता दूर कर देश की शासन व्यवस्था को पटरी पर लाना था। ठीक है, उसके लिए क्या होता है देखिए, और आगे और भी काम थे, राष्ट्र निर्माण एवं विकास का कार्य करना था। इसके लिए नव नवीन नीतियां तय करना और उनका कार्यान्वयन करना आवश्यक था। समझ में आया आपको? मतलब जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो सबसे बड़ी चुनौती क्या थी? कानून व्यवस्था का निर्माण करना, उसको सुचारू रूप से चलाना, फिर निरक्षरता और दरिद्रता, ये सारी चीज़ों को दूर करना, ठीक है, और राष्ट्र निर्माण और फिर विकास का कार्य करना, ये सभी क्या थे? चुनौती ही तो थे, ठीक है, ये सभी काम करने थे। इसके लिए नई नई नीतियाँ तय करना और फिर उनका कार्यान्वयन करना, मतलब ऐसा नहीं कि बस नीतियाँ तैयार कर दी हो गया, ऐसा नहीं, नीतियाँ तैयार करना और उसका पालन भी करना, ठीक है, ये क्या था? आवश्यक था। लोक कल्याण के उद्देश्य को साध्य करना था। संक्षेप में भारत का रूपांतर एक नए विकसित और उन्नत देश में करना था। तो आप संक्षेप में समझ लो कि भारत का रूपांतर किसमें करना था? नए विकसित और उन्नत देश में करना था। इसके लिए संघ सरकार और राज्य सरकार को किन विषयों को प्राथमिकता देनी चाहिए, लोक कल्याण हेतु कौन सी उपाय योजनाएं करनी चाहिए, यह संविधान में नीति निदेशक सिद्धांतों द्वारा स्पष्ट किया गया है। और इसके लिए संघ सरकार और राज्य सरकार को किन विषयों को प्राथमिकता देनी चाहिए, और लोक कल्याण हेतु कौन सी उपाय योजनाएँ करनी चाहिए, यह संविधान में नीति निदेशक सिद्धांतों द्वारा स्पष्ट किया गया है। समझ में आया आपको नीति निदेशक सिद्धांत क्या होते हैं? और इन सिद्धांतों को राज्यों की नीतियों का आधार बनाया। समझ में आया है आपको कि ये जो सिद्धांत थे इनको राज्यों की नीतियों का आधार बनाया। प्रत्येक नीति निदेशक सिद्धांत में राज्य की नीति निर्धारण हेतु एक विशेष, एक विषय निहित है। उस विषय के आनुषंगिक रूप से राज्य नई नीति निश्चित करे, यह अपेक्षा संविधान के निर्माणकर्ता ने व्यक्त की है। वे इस तथ्य से परिचित थे कि इन सभी नीतियों का कार्यान्वयन एक साथ और एक ही समय में करना हो तो उसके लिए विपुल धन की आवश्यकता अनुभव होगी, इसलिए उन्होंने सरकार पर मौलिक अधिकारों के समान नीति निदेशक सिद्धांतों को अनिवार्य नहीं बनाया। सभी राज्य क्रमशः लेकिन निश्चित रूप से उन सिद्धांतों का कार्यान्वयन करें, ऐसी अपेक्षा संविधान निर्माताओं ने व्यक्त की। अब यहाँ पर हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण नीति निदेशक सिद्धांत। तो चलिए देखते हैं। सरकार सभी को आजीविका का साधन उपलब्ध करा दे, इस बारे में स्त्री और पुरुष का भेदभाव न करे। फिर दूसरा, स्त्री और पुरुष को समान काम के लिए समान वेतन दे। तीसरा, लोगों के स्वास्थ्य सुधार हेतु उपाय योजना करे। चौथा, पर्यावरण की रक्षा करे। और फिर यहाँ पर अगला है, राष्ट्र की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थानों अर्थात स्मारकों, वास्तुओं का संरक्षण करे। और समाज के दुर्बल वर्गों को विशेष संरक्षण प्रदान करे तथा उनके लिए विकास के अवसर उपलब्ध करा दे। वृद्धावस्था, दिव्यांगत्व, बेरोजगारी से नागरिकों की रक्षा करे। भारत के सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक कानून लागू करे। नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक अधिकार एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। मौलिक अधिकारों के कारण नागरिकों को अत्यावश्यक अत्यावश्यक स्वतंत्रता प्राप्त होती है। तो नीति निदेशक सिद्धांत लोकतंत्र दृढ़ होने के लिए पोषक वातावरण का निर्माण करते हैं। देखिए, नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक अधिकार ये क्या है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ठीक है, जैसे मौलिक अधिकार अधिकार हमें क्या देते हैं, हमारे जो भी हक हैं वो कोई हमसे छीन ना ले, ये हमें बताते हैं ना। ठीक है, तो वैसे ही जो नीति निदेशक सिद्धांत होते हैं वो लोकतंत्र दृढ़ होने के लिए पोषक वातावरण का निर्माण करते हैं।
अर्थात सरकार ने किसी नीति निदेशक सिद्धांत का पालन अथवा कार्यान्वयन नहीं किया तो सरकार के विरुद्ध हम न्यायालय में नहीं जा सकते, लेकिन विभिन्न स्रोतों से सरकार पर दबाव लाकर हम नीति निश्चित करने हेतु आग्रही बन सकते हैं। समझ में आया आपको कि अर्थात क्या है इसका कि सरकार ने अगर किसी नीति निदेशक सिद्धांत का पालन अथवा कार्यान्वयन नहीं किया तो फिर हम सरकार के विरुद्ध न्यायालय में तो नहीं जा सकते क्योंकि ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। लेकिन हम किसी न किसी तरह से अलग अलग स्रोतों से सरकार पर दबाव ला करके नीति निश्चित करने हेतु आग्रही बन सकते हैं। अब यहाँ पर अगला पढ़ेंगे मौलिक कर्तव्य। तो लोकतंत्र में नागरिकों पर दोहरा उत्तरदायित्व होता है। एक और उन्हें संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकारों के बारे में जागरूक रहना पड़ता है, अधिकारों का हनन नहीं होगा इस बारे में सतर्क रहना पड़ता है, तो दूसरी ओर कुछ कर्तव्य और उत्तरदायित्व भी पूर्ण करने पड़ते हैं। सभी भारतीयों की उन्नति एवं कल्याण साध्य होने हेतु संविधान ने मौलिक अधिकारों और नीति निदेशक सिद्धांतों द्वारा अनेक प्रावधान किए हैं, परंतु जब तक नागरिक अपने मौलिक कर्तव्य पूर्ण नहीं करते तब तक सरकार द्वारा किए जाने वाले सुधारों का लाभ सभी को नहीं मिलता। जैसे स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत सरकार द्वारा स्वच्छता से संबंधित अनेक उपक्रम चलाए गए, परंतु सार्वजनिक स्थानों पर लोगों के अस्वच्छता और गंदगी निर्माण करने की आदतें बदलनी चाहिए। भारतीय नागरिकों को अपने दायित्वों का बोध हो, इसके लिए संविधान में मौलिक कर्तव्यों का समावेश किया गया है। भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य इस प्रकार हैं। मैं आपको मौलिक कर्तव्य बताऊं उससे पहले मैं आपको इसका मतलब बता देती हूँ। देखिए, जैसे लोकतंत्र में नागरिकों पर दोहरा उत्तरदायित्व होता है। जैसे क्या होता है कि एक और संविधान में क्या दिया गया है, हमारे अधिकार दिए गए, हमारे मौलिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक है। तो मौलिक अधिकार के साथ साथ हमारे कुछ मौलिक कर्तव्य भी हैं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताऊं, स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि हमारा कर्तव्य है कि हम इस अभियान में क्या करें, बढ़ चढ़ कर भाग लें। हम जो सार्वजनिक स्थल है, जैसे कि स्टेशन हो गया, बस स्टेशन, रोड वगैरह, जो भी सार्वजनिक स्थल है, गार्डन, तो इसको हम गंदा ना करें, ये हमारा कर्तव्य है, ठीक है। तो मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं, भारतीय संविधान में किन किन मौलिक कर्तव्यों को इंक्लूड किया गया है उसको हम देखते हैं। तो देखिए, पहला क्या है कि प्रत्येक नागरिक संविधान का पालन करे। हर एक नागरिक को संविधान का पालन करना चाहिए और संविधान में उल्लिखित आदर्शों, राष्ट्रध्वज और राष्ट्र गीत का सम्मान करें। फिर स्वतंत्रता आंदोलन को प्रेरणा वरदान प्रेरणा प्रदान करने वाले आदर्शों का पालन करें और स्वतंत्रता आंदोलन को प्रेरणा प्रदान करने वाले जो आदर्श हैं उनका पालन करें। देश की संप्रभुता, एकता और अखंडितता को संरक्षित रखने हेतु प्रयत्नशील रहे। अपने देश की रक्षा करे, देश की सेवा करे और सभी प्रकार के भेदभावों को भुलाकर एकात्मता में वृद्धि करे और बंधुता की भावना को वृद्धिगत करे। उन प्रथाओं का त्याग करे जिनके कारण नारी की प्रतिष्ठा कम होती है। हमारी मिली जुली सांस्कृतिक विरासत का निर्वाह करे। फिर प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करे, समस्त सजीवों के प्रति दया भाव रखे। और मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं? देखिए, वैज्ञानिक दृष्टि, मानवतावाद और जिज्ञासा वृत्ति को अंगीकृत करे, सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करे, हिंसा का त्याग करे, देश की उत्तर उत्तर उन्नति होने के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक कार्यों में श्रेष्ठत्व पाने का प्रयास करे। छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग के अपने बच्चों को उनके अभिभावक शिक्षा के अवसर उपलब्ध करा दें। तो ये सभी होते हैं मौलिक कर्तव्य। समझ में आया आपको? जैसे देखिए, ये लड़का क्या कर रहा है, ये जो स्मारक है इस पे अपना नाम कुछ भी लिख रहा है, तो ऐसे हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये क्या है, ये एक ऐतिहासिक स्मारक है। आप इस पे कैसे अपना नाम लिख सकते हो? ये हमारी संपत्ति नहीं है कि हम इस पे अपना नाम लिख दें, ठीक है। वैसे यहाँ पर बस की तोड़फोड़, ये आप कैसे कर सकते हो? इसमें आपने तोड़फोड़ कर दी तो इसमें पैसा किसका जाएगा? आपका ही जाएगा एक तरह से देखो तो। क्यों? क्योंकि हम टैक्स भरते हैं। अब वो उससे टैक्स से तो जो भी सरकारी सेवाएँ हमें दी जाती हैं वो हमें मिलती हैं। तो अगर हम किसी रोड को, बस को, ट्रेन को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो आप अगर आप ज़रा बैठ करके सोचो तो एक्चुअल में वो किसका नुकसान है? हमारा ही नुकसान है। क्योंकि सरकार के पास पैसे कहाँ से आते हैं? जब हम टैक्स देते हैं तो वहाँ से आते हैं। तो तो इसमें किसका पैसा लगा हुआ है? हमारे ही पैसे लगे हुए हैं। तो ऐसे हमें कभी भी तोड़फोड़ नहीं करनी चाहिए। समझ में आ गया आपको? फिर यहाँ पर अगला, टंगे हुए नींबू मिर्च। चलो फिर यहाँ पर सड़क पर कूड़ा कचरा फेंकती महिला। अभी देखिए इसमें ये क्या कर रही है महिला? सड़क पर कूड़ा कचरा फेंक रही है। क्या ऐसे कूड़ा कचरा फेंकना चाहिए? बताइए। नहीं, कचरे की गाड़ी आती है, उसमें कचरे डालो, वो आकर के लेकर के जाएँगे, या फिर आप उसको कहीं और पर रखो। ऐसे कैसे रोड पर फेंक देते हो? ये अच्छी बात थोड़े ना है, क्योंकि आप तो सोचोगे कि हमने अपना घर साफ कर लिया, लेकिन रोड को तो गंदा कर दिया ना। तो आप बताइए, आपके विचार से इन चित्रों में किन कर्तव्यों का पालन नहीं हो रहा है? तो इसके बारे में ज़रा सोचिएगा और बताइएगा। अब यहाँ पर ये देखिए, ये बच्चे कुछ आपस में बातें कर रहे हैं, तो इसको आप पढ़िएगा, आपको समझ में आएगा, ठीक है।
अब आगे क्या है, तुम्हें क्या लगता है, चलिए इसको एक बार पढ़ते हैं। छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग के लड़के लड़कियों को प्राथमिक शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। इस आयु वर्ग के सभी लड़के लड़कियों को विद्यालय में प्रवेश लेना आवश्यक है। फिर भी अनेक कारणों से लड़के लड़कियां विद्यालय में जा नहीं पाते। उन्हें अपने माता-पिता की आर्थिक सहायता करने के लिए काम करना पड़ता है। ऐसे लड़के लड़कियों को विद्यालय में ले आने का आग्रह करना उन पर अन्याय होगा। ऐसा तुम्हें लगता है क्या? तो क्या आपको ऐसा लगता है? ज़रा इसके बारे में सोचिएगा। फिर यहाँ पर क्या है कि इस पाठ्य पुस्तक के प्रारंभिक पाठों में हमारा भारतीय संविधान के उद्देश्य और विशेषताओं से परिचय हुआ। भारतीय नागरिकों के अधिकार, उन अधिकारों को प्राप्त संरक्षण का भी हमने विचार किया। हमारे मौलिक कर्तव्य कौन से हैं इसे भी हमने समझा। अगले वर्ष हम हमारे देश का शासन कैसे चलाया जाता है इसका अध्ययन करेंगे। मतलब कक्षा आठवीं में ये सारी चीज़ें आप पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पर हमारा जो नागरिक शास्त्र है ये पूरा के पूरा कंप्लीट होता है। इस पार्ट में विशेषकर आपको दो ही चीज़ें पढ़नी है, कौन-कौन सी? नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य। आपको इन्हीं दोनों चीज़ों से रिलेटेड मतलब जुड़े हुए जो प्रश्न है ना वो आपके एग्ज़ाम मतलब आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आप नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य इसको अच्छे से पढ़िएगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।